Hello and welcome back everyone. दोस्तों आज बात करेंगे हम indiabulls housing finance stock की। देखिए आज के सेशन में ऑलमोस्ट 9% ऊपर बंद हुआ है 173 रुपीस के प्राइस पर। एक महीने पहले इस स्टॉक को कवर किया था, एक महीने पहले इस स्टॉक पर वीडियो बनाई थी, तब 149 था और आपको बताया था कि जब भी स्टॉक में गिरावट मिले, जब भी स्टॉक में एक डिप आए उसको पकड़ लेना, स्टॉक में एंट्री ले लेना, ठीक है। उसके बाद ये देखिए स्टॉक में डिप आई, 146 पर आया और वहां से बढ़कर देखिए आज आपको 173 पर मिल रहा है। तो देखिए अब क्या करना है स्टॉक में, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में देखिए आपको बताया था बहुत ही शानदार एक वैल्यू स्टॉक है, सस्ता स्टॉक है, काफी गिरी हुई प्राइसेस पे वैल्यूएशन पे मिल रहा है। 368 रुपीस की इसकी बुक वैल्यू है और करंट मार्केट प्राइस 173 है, तो लगभग 0.47 का इसका price to book value multiple है। इस सेक्टर में इसके बाकी कॉम्पिटिटर से कंपेयर करें तो मीडियन यानी कि average price to book value multiple 1.5 का है। तो अभी भी देखिए स्टॉक में काफी पोटेंशियल है ऊपर जाने का, ये फंडामेंटल्स के बेसिस पे बता रहा हूँ, वैल्यूएशंस के बेसिस पे बता रहा हूँ। 0.47 से बढ़कर अगर इसका price to book value multiple 1 के आसपास भी आ जाए तब भी ये स्टॉक एक वैल्यू स्टॉक ही रहेगा। तो यहाँ पे भी अभी देखिए इस स्टॉक में फंडामेंटल्स के बेसिस पर बता रहा हूँ, प्राइस के ऊपर जाने का काफी स्कोप है, ये एक वैल्यू स्टॉक है, ठीक है। टेक्निकल के बेसिस पे बात करें तो टेक्निकल के बेसिस पे देखिए ये एक लेवल बनता है 250 का। ये मुझे लग रहा है कि ये जरूर ट्राई करेगा, टेस्ट करने की कोशिश करेगा, अगले 3-4 महीने में यहाँ तक आने की कोशिश करेगा। और रीज़न आपको बता दिए, बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पर पहुंच गया था थोड़े दिनों पहले, अप्रैल के स्टार्टिंग में ये 95 रुपीस पे मिलता था और उस टाइम इसका price to book value multiple लगभग 0.25 हो गया था। तो एकदम फेंकने वाले प्राइसेस पे ये कंपनी आपको उस टाइम मिल रही थी। वहां से रैली स्टार्ट हुई है और ये रैली कंटिन्यू रहेगी। जिस तरह का मोमेंटम इस स्टॉक में बन रहा है, हर दूसरे तीसरे दिन जो भी डिप आती है उसके बाद स्टॉक 5%, 6%, 8% ऊपर की तरफ निकलता है, तो ये मोमेंटम यहाँ कंटिन्यू रहेगा। और मुझे ऐसा लगता है टेक्निकल के बेसिस पर ये जो 250 का लेवल है यहाँ पर आने की कोशिश कर सकता है स्टॉक। टेक्निकल चार्ट पर पूरे पूरे साइंस बन रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपको दो बार यहाँ पर डबल बॉटम फॉर्मेशन बनती हुई दिख रही है, तो ये एक काफी बुलिश फॉर्मेशन है और फंडामेंटली भी काफी अच्छा अट्रैक्टिव स्टॉक है, वैल्यू स्टॉक है ये। तो देखिए अगर आपने पिछली वीडियो को देख के इसको बाय नहीं किया था 148 या 146 जो भी प्राइस था उस टाइम अगर आपसे ये मिस हो गया था, तो यहाँ अगर आप चाहो तो फ्रेश एंट्री ले सकते हो, जो भी डिप मिले उसमें बाय कर लेना। स्टॉप लॉस लगभग 145 रुपीस का बनेगा और टारगेट मैंने आपको बता दिया 250 रुपीस के लिए आप जा सकते हो अगर आपके पास पेशेंस है 3 से 6 महीने का।